वेलकम बैक टू आर चैनल आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दो टिप्स प्रोड़क्ट एंट्रे के लिए पहली टिप है क्लोजिंग बेलेंस एज़न डेट अगर आपको एंट्री करते समय यह जानना है कि पर्टिकुलर डेट में पार्टी का क्लोजिंग बेलेंस कितना थ तो आप क्लोजिंग बेलेंस एज़न डेट ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं चली यह जानते हैं यह ओप्शन हमें कहां मिलेगा यह ओप्शन हमें सभी ट्रांजेक्शन्स एंट्री में मिल जाएगा गो टू सेटप वाउचर सेटप और यहां सेल्स इन्वीज में जाए य डिफोल्ट इस option में no set होगा पहले इसमें no select करके इसका use देखते हैं चलिए sales entry करते हैं मान लिजे कि हमें ये जानना है कि 10th में 2023 को इस party का closing balance कितना था जिसे ही हम date enter करेंगे तो यहां left side में आपको balance की details मिल जाएगी ये जो balance show हो रहा है वो party का account ledger की closing का है as on current date एसा इसलिए है कि हमने closing balance as on date option में no set किया था अभी हम इस option में yes set करके इसका use देखते हैं date enter करें जो है 10th में 2023 यहां पर आप देख सकते हैं कि इस date के हिसाब से closing balance इतना था दूसरी tip है closing stock as on date अगर आपको entry करते समय ये जानना है कि किसी product का particular date में closing stock कितना था तो आप closing stock as on date option का use कर सकते हैं ये option आपको stock वाली सभी transaction entries में मिल जाएगा यहां sales invoice में product entry option के अंडर required closing stock as on date का option मिल जाएगा पहले हम no set करके इसका use देखते हैं let's generate an entry मान लिजे कि हमें 15th June 2023 date में इस product का closing stock कितना था ये जानना है तो यहां date enter करें product enter करें चिसका हमें closing stock जानना है यहां left side में closing stock की quantity show होगी यह जो quantity है वो product ledger की current closing के हिसाब से show हो रही है अब हम इस option में yes set करके इसका use देखते हैं जैसे ही product enter करेंगे तो यहां closing stock की quantity as on date यानि की जो date हमने enter की थी उसके हिसाब से show होगी है ना बहुती useful tips product entry के लिए इसे के साथ हम इस tutorial को समाप्त करते हैं don't forget to like share and subscribe to our channel thank you for watching